हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से मैं स्वागत करता हूं अपने channel long term shares LTS में। आज हम जो Nifty 50 के 50 स्टॉक्स हैं या कंपनियां हैं उनमें देखेंगे कि कौन सबसे ज़्यादा लो बनाया था इस साल और हाई कितना गया। मतलब ये भी देखने वाली बात है कि इस साल जो है 2020 में पिछले वर्ष मार्च में जो लॉकडाउन लगा था, भयानक गिरावट हुई थी, तो उसमें कौन सी कंपनी ने बहुत ज़्यादा लो बनाया था और फिर उसने रिकवर किस हिसाब से किया, बाउंस बैक किस हिसाब से किया, वो हमें अंदाज़ा लग जाएगा। क्योंकि Nifty 50 की जो कंपनियां हैं, देश की सबसे बड़ी कंपनियां हैं, लार्ज कैप की कंपनियां हैं, और इनमें ज़्यादातर जैसे मिड कैप स्मॉल कैप की हो गई, उनकी बजाय कम जो है गिरावट होती है। तो देखते हैं कितनी गिरी थी और कैसे संभली और कौन सी कंपनी है जो अभी भी अपने हाई को टच नहीं कर पाई है। तो ध्यान दीजिए कि यहाँ पे देखिए fifty two week low and high जो ग्रीन में दिख रहा है वो आज समझिए कि हाई बनाया है और रेड के निशान पे कोई नहीं, इसका मतलब आज कोई 52 वीक लो नहीं बनाया है। क्रमशः यहाँ पे आप देखेंगे कि कंपनियों के नाम हैं और आज इस पे लाइव चल रहा है, करीब दो बज के पचास मिनट हैं, तो मार्केट भी ओपन है और ये लास्ट ट्रेडेड प्राइस होगा, आप भी ध्यान दीजिएगा। बाकी मैं क्रमशः बताते जाऊंगा ताकि हम कौन सी कंपनियां हैं Nifty 50 में 50 कंपनियां वो भी हम जान सकें, साथ ही साथ उनकी प्राइस के करंट स्टेटस के बारे में भी जान सकें। तो चलिए शुरुआत करते हैं फटाफट। देखिए सबसे पहले है बजाज फिनसर्व, जो Bajaj Finance की जो पेरेंट कंपनी है। लो बनाया था 3985 का और हाई बना चुका है 9950 का। जो करंट प्राइस है वो 8919 रुपीज़ है, यानी कि हाई के आसपास ही है। टाटा मोटर्स ने कमाल किया, लो गया था 63 का, तिरसठ रुपये, और हाई आज भी बनाया है देखिए इसने दो सौ चौंसठ रुपये। मतलब कहाँ 63 और कहाँ दो सौ चौंसठ, करीब करीब चार गुना से ज़्यादा एक साल के अंदर है ना। और उसके बाद Bajaj Finance आ जाते हैं। Bajaj Finance जो है सत्रह सौ तिरासी रुपये का लो बनाया था और हाई बना चुका है तिरपन सौ बहत्तर का, और अभी जो प्राइस चल रहा है वो चल रहा है चार हज़ार नौ सौ सड़सठ। एच डी एफ सी यानी हाउसिंग डेवलपमेंट finance कंपनी, ये इसने जो है लो बनाया था चौदह सौ तिहत्तर का, हाई बनाया दो हज़ार सात सौ सतहत्तर का और अभी चल रहा है छब्बीस सौ तिहत्तर का। इस तरीके से ग्रासिम इंडिया देखते हैं तो ग्रासिम ने जो लो बनाया था तीन सौ पचासी का, हाई आज बनाया इसने एक हज़ार बावन का और दस सौ बत्तीस रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। लार्सन एंड टुब्रो अगर देखते हैं तो छः सौ इकसठ का लो गया था साल का और हाई बना चुका है आज भी तेरह सौ नवासी का, तेरह सौ चौहत्तर रुपये के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। अल्ट्रा टेक सीमेंट अगर हम देखते हैं तो उनतीस सौ का जो लो गया था लेकिन छप्पन सौ छियानवे का हाई बना चुका है।
और पचपन सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है। अदानी पोर्ट्स अगर हम देखें तो 203 का लो गया था, 542 का जो है हाई बना चुका है और अभी चल रहा है पाँच सौ उनतीस इस समय। तो देखा जाए तो मोस्टली जो है कंपनियां गिरने के बाद काफ़ी संभल गई, कई गुना हो चुकी हैं अपने लो से। एशियन पेंट अगर हम देखें तो चौदह सौ इकतीस रुपये का लो बनाया था, अट्ठाईस सौ तिहत्तर का हाई और इसमें जो है करीब छब्बीस सौ सत्तावन रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। उसके बाद एन टी पी सी अगर देखें तो तिहत्तर रुपये का लो गया था, एक सौ इक्कीस का हाई और अभी चल रहा है सौ रुपये के आसपास। और हिंडाल्को जो है एट्टी फोर का साल का लो था, हाई बना चुका है दो सौ पचहत्तर का और अभी जो प्राइस चल रहा है ढाई सौ के आसपास चल रहा है। बजाज ऑटो सेवनटीन एट्टी एट का लो बन चुका है, मतलब सत्रह सौ अट्ठासी रुपये का लो और छत्तीस सौ चौंसठ करीब डबल हो चुका है। आज ही इसने जो हाई बनाया है और अभी चल रहा है छत्तीस सौ पचास रुपये के आसपास। सिप्ला तीन सौ पचपन का लो हाई गया था आठ सौ चौंसठ का और अभी चल रहा है आठ सौ इक्कीस के आसपास। जे एस डब्ल्यू स्टील एक सौ बत्तीस का लो, चार सौ तेरह का हाई और अभी चल रहा है तीन सौ इक्यानवे रुपये के आसपास। श्री सीमेंट अगर देखते हैं तो पंद्रह हज़ार चार सौ दस का लो, पच्चीस हज़ार सा-, पच्चीस हज़ार नौ सौ नवासी का जो हाई और अभी चल रहा है चौबीस हज़ार तीन सौ इकहत्तर रुपये के आसपास। हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड सत्रह सौ सत्तावन रुपये का लो गया था और छब्बीस सौ चौदह का हाई और अभी जो चल रहा है तेईस सौ इक्यासी, ये अभी अपने हाई को टच नहीं कर पाया है। एच यू एल अभी भी बेचारा है ना, बढ़िया कंपनी है। आई सी आई सी आई बैंक दो सौ अड़सठ का लो, पाँच सौ इकसठ का हाई आज इसने करीब टच किया और पाँच सौ चौवन, पाँच सौ चवालीस के आसपास ट्रेड कर रहा है। सन फार्मा अगर देखें तीन सौ बारह रुपये का लो गया था, छः सौ अट्ठाईस रुपये का जो है हाई और पाँच सौ बानवे रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। कोटक महिंद्रा बैंक देखते हैं एक हज़ार का लो, दो हज़ार सत्ताईस का हाई और अभी चल रहा है अट्ठारह सौ बयासी रुपये के प्राइस पे। पावर ग्रिड एक सौ बाईस का लो, दो सौ ग्यारह का जो हाई साल का और अभी चल रहा है एक सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस पे। S B I life insurance अगर देखते हैं पाँच सौ उन्नीस का लो गया था, दस सौ बीस का हाई और अभी चल रहा है नौ सौ नौ रुपये के आसपास। H D F C bank ने आज हाई बनाया, सात सौ अड़तीस का लो था, इसने जो है डबल कर दिया है बैंक ने, है ना, तो दिग्गज बैंक है प्राइवेट बैंक की, पंद्रह सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है। एक्सिस बैंक देखते हैं दो सौ छियासी का लो और सात सौ साठ का जो है हाई, अभी चल रहा है छः सौ अड़सठ रुपये की प्राइस पे। हीरो मोटोकॉर्प चल रहा है, हीरो मोटोकॉर्प चौदह सौ पचहत्तर का लो, हाई गया था तैंतीस सौ चौरानवे और अभी चल रहा है बत्तीस सौ बीस रुपये के आसपास। भारत भारतीय स्टेट बैंक डेढ़ सौ का लो यानी एक सौ उनचास रुपये के आसपास लो बनाया था, तीन सौ इकतीस का हाई और अभी चल रहा है दो सौ निन्यानवे। गेल पैंसठ पैंसठ का लो, एक सौ छियालीस का हाई और अभी एक सौ चालीस रुपये के आसपास चल रहा है। रिलायंस इंडस्ट्री आठ सौ छाछठ का लो और तेईस सौ उनहत्तर जो है हाई गया था और अभी चल रहा है दो हज़ार चौदह।
दो हज़ार चौदह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। हालांकि आज थोड़ा इसमें देख बढ़त देखी गई है 1.54% की। काफ़ी दिनों से जो है ये नीचे 1900 के आसपास टहल रहा था। मारुति अगर देखते हैं 4000 का लो गया था, 8329 का हाई और अभी 7936 के आसपास ट्रेड कर रहा है। टाटा स्टील 250 का लो, 731 रुपये का हाई और 675 के आसपास ट्रेड कर रहा है। ONGC पचास रुपये का लो, 126 का हाई और ये करीब अभी 97 के आसपास ट्रेड कर रहा है। भारती एयरटेल 361 का लो, 612 का हाई और अभी पाँच सौ तिरानवे के आसपास ट्रेड कर रहा है। TCS 1500 के आसपास लो बनाया था और बत्तीस सौ नवासी यानी आज ही इसने जो है हाई बनाया है और अभी भी बत्तीस सौ छप्पन रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। महिंद्रा एंड महिंद्रा 245 का लो, 843 का हाई और अभी 800 रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। इंडसइंड बैंक 235 का लो, तेरह सौ सड़सठ रुपये का हाई और अभी जो है नौ सौ बयालीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। BPCL अगर हम देखते हैं दो सौ बावन का लो बनाया था, 510 का हाई और अभी चल रहा है चार सौ तेरह रुपये के आसपास। टाइटन 720 का लो, 1621 का हाई और अभी चल रहा है पंद्रह सौ सत्तर रुपये के आसपास। कोल इंडिया अगर देखते हैं तो एक सौ नौ रुपये का लो गया था, दो सौ नौ रुपये का हाई और अभी एक सौ उनतालीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। ये अभी उठ ही नहीं पाया तब से। HDFC life insurance अगर देखते हैं तो 340 का लो गया था और हाई गया था 731 का, अभी चल रहा है छः सौ निन्यानवे के आसपास। आयशर मोटर ने आज हाई बनाया है, बारह सौ पैंतालीस रुपये का लो गया था, उनतीस सौ उनचास रुपये का हाई बना चुका है आज की डेट में और अट्ठाईस सौ बावन, अट्ठाईस सौ पंचानवे रुपये के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। आज इसने काफ़ी कमाल दिखा दिया है। इन्फोसिस 509 का जो है लो गया था, तेरह सौ, तेरह सौ बानवे का हाई और अभी चल रहा है तेरह सौ बीस रुपये के आसपास। नेस्ले इंडिया अगर देखते हैं तो बारह हज़ार दो सौ रुपये का लो गया था, अट्ठारह हज़ार आठ सौ चवालीस रुपये का हाई बनाया और सत्रह हज़ार सात सौ सत्ताईस रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। डॉक्टर रेड्डी लैब अगर देखें तो चौबीस सौ पंचानवे का लो गया था, पाँच हज़ार पाँच सौ बारह का हाई और पाँच हज़ार के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। यूपीएल अगर देखते हैं तो दो सौ चालीस रुपये का लो गया था, छः सौ एक रुपये का हाई और पाँच सौ चौंसठ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। डिवीज़ लैब अगर देखते हैं तो सोलह सौ छब्बीस रुपये का जो है लो गया था, उनतालीस सौ यानी चार हज़ार नौ सौ चौदह रुपये का हाई बनाया था और अभी पैंतीस सौ सतहत्तर रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। एच सी एल टेक अगर देखते हैं तीन सौ पचहत्तर का लो और हाई गया था एक हज़ार सड़सठ का और अभी जो स्टॉक प्राइस चल रहा है नौ सौ तिरासी रुपये का। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन अगर देखते हैं 71 का लो गया था, हाई बनाया था 121 का और अभी 98 की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। आईटीसी अगर देखते हैं तो 134 का लो गया था और हाई बनाया था 243 का, अभी जो है वन नाइन टू नाइनटीन के आसपास ट्रेड कर रहा है। ब्रिटानिया इंडस्ट्री अगर देखते हैं तो 2100 का लो बनाया था और 4000 का हाई, और अभी जो है छत्तीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, थर्टी सिक्स हंड्रेड के आसपास। विप्रो जो है डेढ़ सौ, विप्रो जो है वन फिफ्टी नाइन का लो बनाया था और हाई बनाया था चार सौ सड़सठ रुपये का, और अभी चल रहा है चार सौ तीस रुपये के आसपास। टेक महिंद्रा अगर देखते हैं तो चार सौ इकहत्तर रुपये का लो बनाया था और हाई गया था एक हज़ार इक्यासी का, और अभी चल रहा है नाइन नाइन टू यानी नौ सौ बयानवे रुपये के आसपास। तो ये रहे Nifty 50 के पचास स्टॉक्स, जिनमें से जो ग्रीन डार्क में जैसे टाटा मोटर्स हो गया, ग्रासिम हो गया, आपका बजाज ऑटो हो गया, H D F C bank हो गया, टी सी एस हो गया, आपका आयशर मोटर हो गया, इन सारे ने आज ही जो है, इन सारे स्टॉक्स ने हाई साल का बनाया है, नया मुकाम बनाया है, लाइफ टाइम हाई कह सकते हैं। तो ये रहे कुछ Nifty 50 के स्टॉक्स, आप एक नज़र डाल सकते हैं। आशा कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। कोई सुझाव ज़रूर कमेंट बॉक्स में रखिएगा, या आप इनमें से हो सकता है कई स्टॉक्स पे इन्वेस्टेड भी हों तो आपको भी स्थिति मालूम पड़ गई। बहुत बहुत धन्यवाद।